हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? Welcome back to our new video. आज का जो टॉपिक है वो देखिए, people leaving stock market, NSE data showed that 38 lakh people clients have left the stock market in the last six month. ये क्यों हुआ, क्या हुआ, इसके पीछे का रीजन जानेंगे और आपको इस वीडियो के माध्यम से मैं वो सारी लर्निंग दूंगा, वो सारा एक्सपीरियंस दूंगा कि आपकी ऐसी नौबत ना आए कि आप अकाउंट खाली करने के बाद share market को गाली गलौज करते हुए बाहर निकलो। तो पहले ये समझ लेते हैं कि ये जो बात है वो सत्य कितनी है और कितनी झूठ है। तो ये हंड्रेड प्रतिशत सत्य बात है कि जैसे कोरोना स्टार्ट हुआ तो बहुत सारे लोगों ने खाली बैठे-बैठे स्टॉक मार्केट के अंदर अपना लक आजमाया। मैं भी वहीं का एक प्रोडक्ट हूं, स्टॉक मार्केट के अंदर ही मैं भी कोरोना टाइम पे ही आता और मैक्सिमम जो यहाँ पर भारत देश में डेटा ड्रिवन हुआ है, चाहे वो आप सोर्स सेबी का ले लो, एनएसई का ले लो, सबसे ज्यादा जो क्लाइंट ओपन अकाउंट किए हैं वो किए हैं इस पर्टिकुलर चीज के लिए। अब समझो क्लाइंट ने जो अकाउंट ओपन किया उसमें से 90% पीपल या 90% जो क्लाइंट हैं, क्लाइंट मतलब हम आप जैसे लोग, वो सिर्फ और सिर्फ एफएनओ ट्रेडिंग करने इस मार्केट में आए थे। उन्होंने कभी ये नहीं सोचा कि मार्केट के अंदर हमें क्या करना है क्या नहीं करना है। They just think कि भाई इस तरीके से मैं मार्केट में आऊंगा, सपोर्ट रेजिस्टेंस बनाऊंगा, मार्केट गिरेगा पुट लूंगा, मार्केट उठेगा कॉल लूंगा और यहां पर मैं रातों रात राजा हो जाऊंगा। कई बार उनके जैकपॉट लगे और जिस दिन जैकपॉट नहीं लगा उनका पूरा का पूरा अकाउंट खाली हो गया। ये ऐसी कंडीशन है और पिछले छह महीने से आप देखोगे कि there is a several number of people जिन्होंने क्लाइंट अपना बंद कर लिया या अकाउंट डीएक्टिवेट करके अपना वो चले गए हैं। अब इसके पीछे क्या रीजन है और कितना सफल होने वाला है ट्रेडिंग, क्योंकि देखिए जितने ज्यादा लोग आएंगे उतना ज्यादा वॉल्यूम्स बढ़ेंगे, उतनी ज्यादा मार्केट के अंदर लिक्विडिटी रहेगी, उतना ही ज्यादा आपके कमाने के चांसेस बढ़ेंगे। बट the thing is कि अब इसका इंपैक्ट अपने मार्केट पर क्या पड़ने वाला है या अपना मार्केट कैसे इससे सर्वाइव करेगा। पहले एक डेटा यहां पर आप देख लो कि अभी तक इन्वेस्टिंग इन स्टॉक मार्केट का सिनेरियो क्या रहा है दूसरे देश के मुकाबले और अपने देश के मुकाबले। तो यहां पर आपको दिख रहा होगा कि सबसे ज्यादा जो क्लाइंट्स अवेलेबल हैं वो है यूएस में लगभग 55%, यूके में 33%, चाइना में 13%, इंडिया में मात्र 3%। ये आप देख रहे हो नंबर ऑफ परसेंटेज ड्रॉप। अब इस 3% में भी लोग भाग रहे हैं। क्यों भाग रहे हैं, इसके पीछे के कुछ एकदम लॉजिकल रीजंस हम समझने की कोशिश करेंगे दोस्तों। और आप भी कमेंट करना कि क्या आप स्टॉक मार्केट छोड़ने वाले कैटेगरी में हो। बाद में मैं कैटेगरी डिवाइड करूंगा, कमेंट में आपसे पूछूंगा। देखिए सबसे पहले तो कैटेगरी ए में मैं आ जाता हूं, किस कैटेगरी में आप हो, मैं तीन कैटेगरी के बारे में बात करूंगा, फिर मुझे आप बताना। कैटेगरी ए वाले वो बंदे हैं यार जिनको ये पता है कि भाई मार्केट है, मार्केट के अंदर हमने घुसे और मार्केट के अंदर हमको यहाँ पर जैकपॉट दिख रहा है। जैकपॉट का मतलब कुछ भी हो गया, चाहे वो एफएनओ में ट्रेड करते हो चाहे वो इन्वेस्ट करते हो, इन दोनों में। अब इन्वेस्ट और एफएनओ में सबसे बड़ा निगाह कहाँ है जहां पर लोगों का पैसा जाता है। पहली चीज, आप में से बहुत सारे लोग पेनी स्टॉक के बारे में सुने होंगे कि भैया अगर कोई दो या ढाई रुपए का स्टॉक है उसको मैं बाई कर ले रहा हूं और कभी ना कभी वो दो का पांच सौ हो जाएगा, दो का हजार हो जाएगा, तो मेरा पूरा का पूरा प्रॉफिट होगा। लेकिन होता क्या है, जस्ट इसका अपोजिट दोस्तों। सोना जैसे होता है ना कि आप सोना खरीद रहे हो या जमीन खरीद रहे हो, उनका रेट बहुत महंगा होता है, बट उनके अंदर लिक्विडिटी ज्यादा है, बायर सेलर ज्यादा है। लेकिन दो रुपए वाला शेयर आप कितना खरीदोगे? यस बैंक की क्या है, क्या दो रुपए वाला पचास करोड़ का हो जाएगा क्या? तो जब आप यहां पर पैसा डालते हो तो यहां पर एक लाख डाल के कोई छोड़ दिया, अब वो देख रहा है यार कि मेरा दो महीने, तीन महीने, चार महीने, पांच महीने से ये दो का एक रुपया तो हो गया, लेकिन ये दो का दस रुपया, बीस रुपया, पचास रुपया नहीं हो रहा है। तो वहां पर उसका डिमोटिवेशन जागृत हुआ, डिमोटिवेटेड हुआ, अकाउंट क्लोज किया, भाग गया कि नहीं यार ये तो फालतू चीज है, मार्केट खराब चीज है। Second the most important thing है कि जब हम एफएनओ ट्रेडिंग के अंदर आते हैं तो एफएनओ ट्रेडिंग के अंदर मैक्सिमम लोगों ने अपनी किस्मत आजमाई और सफल मात्र एक से दो प्रतिशत लोग यहां पर हुए होंगे। अब एफएनओ ट्रेडिंग के अंदर सबसे खास बातें क्या है कि जैसे आप प्रॉफिट तो छोटा कर रहे होगे, नो डाउट, ये मैं भी मान रहा हूं और मैं कंसीडर कर रहा हूं कि प्रॉफिट तो चलो आप कर ले रहे होगे तुक्के में एक दिन बिना लर्न किए, एक दो तीन चार पांच या पांच महीने, लेकिन आप लॉस रोक नहीं पा रहे हो। लॉस आपका हो रहा है तो लॉस का आप वेट कर रहे हो, आप होप कर रहे हो, लॉस का एवरेज कर रहे हो, ये तीन चीजें। और ऐसा नहीं है दोस्तों कि ये मैं कोई हवा में बात कर रहा हूं, अरे भाई ये सब मैंने किया है तब मैं आपको बता रहा हूं। होता है ना कि आपको फिलॉसफी तभी देनी चाहिए जब आप खुद उस लायक हो। तो मैं ये किया हूं, बहुत बुरे बुरे कंडीशन से बचा हूं, बहुत बुरी बुरी कंडीशन में एवरेज किया, होप किया है, बहुत डिप्रेस्ड रहा हूं मैं शुरुआती दौर में कि यार ये तो सिर्फ लॉस की फैक्ट्री है, तो सिर्फ लॉस की फैक्ट्री है। तब जाकर एक चीज जो समझ में आई वो ये समझ में आई कि सौरभ भाई जितना देर तुम मार्केट में रुकोगे, जितना मार्केट में होता है ना कि जैसे एक बहुत बड़ा तालाब है, उसमें बहुत बड़ी मछली है, आप एक मछली पाए वाह, दो मछली लिए वाह, तीन मछली लिए तब भी नहीं खुश हो, अब कूद गए उसी में कि अब मैं बड़ी मछली निकालू, वो पता चला व्हेल आया आपको खा गया, तो आप तो अपनी जान गवा बैठे। और वही सेम सिनेरियो मेरे साथ रिपीटेड मोड में हुआ है, ज्यादा दिन की बात नहीं, कोरोना के टाइम की बात मैं आपको बता रहा हूं। बीटीएसटी ले जाता था 1800 पॉइंट अप, 1800 पॉइंट मार्केट डाउन, मेरी हालत खराब कि प्रॉफिट हो रहा है तो मैं 4000 में निकल जाऊं, लॉस हो रहा है तो 40,000 तक का झेल जा रहा हूं। तो कहने का मतलब यह है कि जब आप वेट करेंगे, होप करेंगे, एवरेज करेंगे और मल्टीपल ट्रेड्स लेंगे, मल्टीपल ट्रेड्स का मतलब यह हो गया कि आपने कमाया तो मॉर्निंग में मात्र एक हजार रुपए, फिर से आप दो हजार रुपए के चक्कर में पड़े हो, फिर से आप तीन हजार को, कोई एम नहीं है, कोई परसेंटेज आपके अंदर नहीं है कि यार अगर मेरा आज तैंतीस हजार रुपए का प्रॉफिट हो गया तो मैं मार्केट से बाहर हूं, यार मेरा अगर एक लाख का लॉस हो गया मैं मार्केट से बाहर हूं, यार अगर मेरा एक लाख का प्रॉफिट हो गया मैं मार्केट से बाहर हूं। मैं अपनी वीडियो में बार बार आपको यह कहते हुए सुनाई देता हूंगा जब मैं पोजीशन बनाता हूं तो आप लोग लाइव जब भी मेरी पोजीशन देखते होगे, आज की देखो कल की देखो, तो एक चीज मैं रिपीटेड मोड पे कहता हूं, आज ये पोजीशन में मैं इतने का लॉस लूंगा, इतने का प्रॉफिट लूंगा। कहता हूं, क्यों कहता हूं? क्योंकि ये फिक्स होना चाहिए कि एक लाख, दो लाख, तीन लाख, चार लाख जो आपकी कैपेसिटी है मेरे भाई, उससे ज्यादा लॉस मत रुको। और जब लॉस हो जाए, मैंने अपना जो नियम बनाया है, और मैं नियम बनाने से पहले आपको ये चीज बिल्कुल कह दे रहा हूं कि ये किसी किताब में आपको नहीं सिखाया जाएगा। <coughs> मैं कह रहा हूं जादू तलाशो मत, जादू होने दो, मार्केट में जादू होने दो अपने आप, तलाशो मत आप। आप अपना डिसिप्लिन फॉलो करो, मार्केट को देना रहेगा आपको दबा के दे देगा। अरे यार आप 200 क्वांटिटी बाई कर रहे हो, एक दिन चलो आपने 50 पॉइंट बुक किया, एक दिन 50 पॉइंट बुक किया, एक दिन 30 पॉइंट 40 पॉइंट का लॉस ले लिया, एक दिन यही आपको 150 पॉइंट दे देगा, एक दिन यही आपको 200 पॉइंट दे देगा, फिर एक दिन आपका 30 पॉइंट। ये वाला जो लॉस है ना, ये छोटा रखो, ये आने दो। अभी परसों की बात है, परसों की वीडियो आप देखोगे तो हम लोगों ने 900 क्वांटिटी कॉल, 900 क्वांटिटी कॉल और 900 क्वांटिटी कॉल लिया था, bank Nifty, bank Nifty, Nifty, ठीक। हम लोगों ने यहां पर मात्र within ten to five minute 300 point in each strike निकाले थे। इसमें शायद 50 से 60 पॉइंट हुआ था, इसमें 150, इसमें 150। अभी परसों की वीडियो लाइव है, आप जाके देखो। मैं यही कह रहा हूं कि मेरी बातों को आप दिल से समझो, मैं क्या कहना चाह रहा हूं मेरे दोस्त, क्योंकि वो नौबत आपकी भी आ सकती है। आप अकाउंट खाली करके मार्केट को इधर उधर बोलते हुए सट्टा ये है, गैम्बलिंग है, चले जाओगे। But the real thing is कि your discipline, your education can sit you in this market, वही बैठा सकता है। अगर आप डिसिप्लिन्ड ट्रेडर हो, अगर आप दिन के एक दो ट्रेड लेने में विश्वास रखते हो, अगर आप एक्सपायरी को जैकपॉट नहीं, एक्सपायरी को एक नॉर्मल डे मानने की कोशिश करते हो, welcome in a club. आप लोग ए क्लब में तभी अपने आप को काउंट करना जब आप ये सारी चीजें काउंट करोगे कि सौरभ भाई ठीक है, अब मैं अपना प्रॉफिट कैलकुलेट करूंगा, लॉस कैलकुलेट करूंगा, पेनी स्टॉक के बजाय मैं फंडामेंटल स्टॉक्स में इन्वेस्ट करूंगा, एंड मैं प्रॉफिट लेके निकलने की कोशिश करूंगा, ट्रेलिंग करूंगा, शुरुआती दौर में स्कैल्प भी करना पड़े तो करूंगा। आप पहले ये चीज मानो कि ए क्लब का मतलब है ये जो गंदी चीजें हैं वो नहीं करना है। बी क्लब में क्या आता है? बी क्लब में वो लोग हैं जो अडानी के थोड़ा पहले बहुत सारी चीजें की। जब देखो मार्केट के अंदर कोई बहुत बड़ा फॉल होता है किसी भी कंपनी की वजह से, जैसे अडानी का न्यूज आया, अब अडानी के न्यूज आने से <clears throat> मार्केट पूरी तरीके से कोलैप्स हो गया, मान लो आपको एक बहुत बड़ा फॉल दिया। अब इस फॉल में आपको ये तो दिख रहा होगा कि सारे के सारे, अरे मैंने कितने शेयर लिए हैं, सारे के सारे रेड में हैं। तो रेड पोर्टफोलियो होने की वजह से ड्यूरिंग थ्री टू फोर मंथ जो रिसेशन इन्फ्लेशन की वजह से मैक्सिमम लोग यहाँ से छोड़कर भाग रहे हैं। तो मैक्सिमम पीपल जो यहाँ पर छोड़ के भाग रहे हैं उन लोगों का ये मानना है कि भाई मार्केट अच्छा नहीं है, मार्केट का सिचुएशन नहीं है। तो मैक्सिमम जो मैं, मेरे को भी ये लगता है कि यार अडानी का जो बहुत बड़ा इशू हुआ और जो रिसेशन इन्फ्लेशन हो रहा है उसकी वजह से जो मार्केट गिर रहा है यहाँ पर, अभी आज जीडीपी का भी ग्रोथ स्लो आया है, इसकी वजह से मुझे लगता है कि मैक्सिमम लोगों ने अपने अकाउंट को क्लोज किया है, अकाउंट से वो भाग रहे हैं। क्योंकि यार जब मैं यार अगर पचास हज़ार रुपये किसी स्टॉक में भी डाला हूँ, पचास हज़ार मेरा बीस हज़ार बन जाएगा, तो मैं क्यों रुकूंगा मार्केट से मैं यार। ऐसा थोड़ी कि Investing में लॉस नहीं है, Investing trading दोनों सब्जेक्ट्स रिस्क है, है ना। तो कहने का मतलब यह है कि जब लाल लाल दिखता है, रेड किसी को नहीं पसंद है पोर्टफोलियो के मामले में। रेड अगर आपका पोर्टफोलियो, चाहे वो Investing का हो, चाहे म्यूचुअल फंड का हो, चाहे इसका हो, चाहे जिसका हो, चाहे बॉन्ड का हो, आपको कभी नहीं पसंद आएगा। तो बेहतर यह है कि हम इस बी कैटेगरी वालों को साइड में रखें। और आपसे मैं ये पूछ रहा हूं, क्या आप इस बी कैटेगरी में फॉल होते हो या नहीं होते? फॉल होने का मतलब ये है कि भैया मैं अभी मार्केट से छोड़ के चला गया हूं, लेकिन मैं वापस आऊंगा, मैं वापस आऊंगा। ये वाली कैटेगरी आपकी है या नहीं है? आप इस कैटेगरी में फॉल होते हुए नहीं होते हो? और कमेंट ये करिएगा कि क्या आप इस रीजन से सहमत है या नहीं। और तीसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है उसको हम लोग समझ लेते हैं, सी फैक्टर है। वो फैक्टर ये है कि मार्केट को कभी भी बिजनेस की तरह वो नहीं देखे हैं। जैसे मार्केट में बिजनेस में क्या होता है, सपोज करिए कि आपने कोई एक शॉप खोला, शॉप खोलने के लिए मान लो आपने पंद्रह लाख का सोर्स फंड किया। अब ये पंद्रह लाख रुपए का आपने इसमें माल भरा है, तो पंद्रह लाख रुपए में अगर आप ये माल देखोगे तो आपका किराया जाएगा, वर्किंग स्टॉप का किराया जाएगा, कुछ इलेक्ट्रिसिटी बिल जाएगा, कुछ रेंट जाएंगे, पानी का खर्चा और जो लोग आ रहे हैं उनके चाय पानी का खर्चा। तो मान के चलो कि आपका एक लाख रुपए ऐसे ऐसे आ रहा है। तो आपने क्या किया, पंद्रह लाख का इनिशियल इन्वेस्टमेंट, एक लाख पर मंथ का फ्लो, और मान लो आपने पूरा का पूरा जो बेचा वो बेचा सत्रह लाख का मटेरियल, ठीक है, इससे ज्यादा तो बिकेगा नहीं। अब सत्रह लाख में एक लाख का तो आपका खर्च हो गया, ठीक है, और बचा आपके पास एक लाख का सेविंग, यानी एक लाख आपका प्रॉफिट हुआ, ठीक है, ये है। अब आप मुझे एक बात बता दो खाली सोच के कि जो दुकान खोला है वो तीस दिन में एक लाख रुपए कमा रहा है, वो उसमें उसकी जिंदगी भी खुश है, उसके बाल बच्चे भी खुश है, वो भी खुश है। परंतु अगर मैं आपसे ये कहूं कि आपके अकाउंट में सोलह लाख रुपए हैं और इस सोलह लाख का मैं आपको एक लाख पर मंथ बना के दूंगा, तो क्या आप कभी भी मुझको कहोगे कि नहीं यार सोलह लाख का एक लाख क्यों, सोलह लाख से तो मैं एक लाख डेली कमाना चाहता हूं। तो ये जो सी कैटेगरी है ना, इस कैटेगरी को मैं कहता हूं होप कैटेगरी।
ये ऐसे बंदे हैं जो होप है, या इनको सीधे कह लो आप गैम्बलर कह लो, जुआड़ी कह लो, बिना गूदा के कह लो, जो कहना है कह लो। देखो मेरी बात है कुछ बुरी लग सकती है, बट बुरी लगने के लिए ही कह रहा हूँ, थोड़ा बुरी लगेंगी तो हो सकता है कि आप कुछ दिन और मार्केट में समझ जाएं, क्योंकि मार्केट रिवार्ड तो बहुत देता है लेकिन लेता भी उसी से तरीके से है। वो लेगा तो आपको समझ में नहीं आएगा कहाँ कहाँ से ले रहा है। तो एक लाख रुपए पर मंथ किसी को नहीं कमाना है, कमाना है नहीं। अगर मैं दस लाख का एक लाख निकालूं तो बताइए कितना परसेंट हुआ? उतना तो मैं बोल दूं, कहोगे अरे यार सौरभ भाई ये क्या बात कर रहे हो, मतलब मैं सौ रुपए डाल के केवल दस रुपए कमाऊं? ना ना, मुझसे नहीं हो पाएगा। वो ये भूल जाते हैं कि trading, trading एक बिजनेस है जिसका पीएनएल आता है थर्टी डेज में। तीस दिन बाद आपको देखना होता है कि मैंने कितना कमाया मेरे भाई। तो आप क्या कर सकते हो, आप मार्केट में कई सारी चीजें सीख सकते हो। जैसे मार्केट के अंदर आप प्लेज करके काम कर सकते हो कि सोलह लाख का आपने दस लाख का शेयर लेके प्लेज कर दिया। आप सेलिंग कर सकते हो दो लाख फंड यूज करके कि आपको, आपको पर तीन दिन में दो हजार से चार हजार प्रॉफिट हो, पर तीन दिन में गल जाए प्रीमियम डिके हो। आप यहाँ पर हेजिंग प्ले आउट कर सकते हो, ठीक है। एक्सपायरी के दिन आप छोटा मोटा जो आपका नॉर्मल प्रॉफिट हुआ है चार से पांच हजार रुपए, इसको लगा के आप खेल सकते हो। तो जब आप डिसिप्लिन में खेलोगे, छोटा छोटा अमाउंट आप कंसोलिडेट करके कितना बड़ा पैसा बना सकते हो। आप सोलह लाख रुपए में एक लाख रुपए मंथली निकाल लोगे, लेकिन अगर आप सोलह लाख का एक महीने में सोलह लाख बनाना चाहोगे तो मैं बता रहा हूं आपको, कोई यूट्यूबर ऐसा नहीं होगा, कोई टिप प्रोवाइडर, कोई कॉल प्रोवाइडर ऐसा नहीं होगा जो आपको कहे कि मैं करके दे दूंगा। हाँ, अनलेस अनटिल भैया वो बहुत एक्सपीरियंस हो, वो आपका अकाउंट खुद से ले करे, तब वो अलग बात है। मैं तो सात लाख लगा के तीन लाख बनाया था, परसों की बात है। लेकिन मैं वो, वही तो सबसे बड़ा लालच है, <coughs> वही तो इंसान को ले डूबता है। आप सोलह लाख लगा के एक लाख बनाने का सपना देख लो, कभी जिंदगी में आप share market को बुरा नहीं करोगे, share market छोड़ के नहीं जाओगे। ये मेरा चैलेंज है आपसे। एक लाख, दो लाख, ढाई लाख, कभी भी सोलह लाख का पांच लाख भी बनाने का मत सोचो महीने में कि मैं सोलह लाख लगा के पांच लाख बना दूंगा, मत सोचो, आप टिके रहोगे। तो सी कैटेगरी में कितने लोग लॉस किए हैं ये बताओ। ए कैटेगरी में तभी आप बोलोगे जब आप कहना चाहते हो कि सौरभ भाई ये सारी बातें मैं आपकी मानने को तैयार हूं। बी कैटेगरी में वो लोग कमेंट करेंगे जिनको लगता है अडानी की वजह से मार्केट फॉल हो रहा है, इसलिए मैंने अपना अकाउंट क्लोज किया है, बंद करने वाला हूं, बाद में वापस। सी कैटेगरी में वही लोग करेंगे जिनको लगता है कि भैया मैंने बहुत गलतियां की हैं, ये सारी गलतियां मैंने की हुई हैं, बड़े सपने देखना, बड़े जैकपॉट देखना, बड़ी बड़ी स्ट्रेटजीज यूज करना, बड़े बड़े तरीकों से लोगों को, लोगों के कॉल टिप्स पे काम करना। आप सीखो, आप लर्न करो ना। आपके लिए कोर्सेज है बहुत यूट्यूबर्स के, पढ़ो, कुछ ना कुछ तो ज्ञान मिलेगा। आप लोगों को क्या लगता है कि अच्छा सौरभ भाई तुम कोर्स बेच रहे हो, वो कोर्स बेच रहा है, वो कोर्स बेच रहा है, कोर्स मैं क्यों करूं?
जो उसके पीछे मेहनत करता है, जो पढ़ाता है आपको, वो मेहनत आपको नहीं दिखता। मैं आपसे कह रहा हूं कि आप फ्री में ही सीखो ना यार, यूट्यूब पर सीखो, मेरे से सीखो, किसी और से सीखो, <clears throat> मत दो पैसा, मत करो वो चीज, लेकिन कम से कम पहले रिस्पेक्ट करो कि मुझे क्या करना है साइडवेज मार्केट में, ट्रेंडिंग मार्केट में हेजिंग क्या करनी है, तब आपको मजा आएगा। बाकी मैंने मार्केट मंत्रा W W dot I T N trader dot in पर डाल दिया है। आप सब लोग डेली क्या कर सकते हो, यहाँ जा सकते हो, यहाँ पर जाओ, यहाँ पर लिखो I I T N trader dot in, तो डेली आप ना मन, मंत्रा यहाँ पर देख सकते हो। देखो मार्केट मंत्रा है, इसको आप लोग डेली यहाँ पर क्लिक करके देख सकते हो कि आज क्या हुआ मार्केट के अंदर, आज क्या सीन था। तो रोज इसको देखो और मार्केट डेटा रोज देखो, आपको चीजें बहुत अच्छी समझ। और।